दोस्तों स्वागता आपका मेंटरेडे की चैनल पर यहाँ पर आपको कोर्सेज, जॉब्स और इंटर्शिप के वीडियो मिलते हैं आज के वीडियो में बहुत ही इंपोर्टन अपडेट के साथ बात करने वाले हैं जो की इंपोर्टन अपडेट्स जो है वहीं यूडस्टी और अमेजन वेब सर्फिस की कोलाबरेशन से आ रहा है यहां पर यह डिग्री प्रोग्रम नेनो डिग्री प्रोग्रम फ्री अफकॉस दिया जा रहा है इसकी cost है 14,565 और ये बिल्कुल free of cost ये degree program दिया जा रहा है actually यहाँ पर scholarship program शुरू किया गया है हम Udacity की तरफ से और Amazon Web Services की तरफ से कौन student इसमें enroll कर सकते हैं और कैसे enroll करना है और कैसे इस course को free of cost grab करना है आपको तो ये सब कुछ हम लोग discuss करेंगे आज के वीडियो में उससे पहले मैं आपसे request करूँगा कि आप telegram चैनल पर जरूरू जॉइन कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर बहुत important updates मैं daily basis पर यहाँ पर देता हूँ let's update की तरफ से भी free of cost courses machine learning के deep learning के कैसे आप अपनी app बना सकते हैं बहुत सारे important updates मैं देता हूँ और 5TV के जो downloadable link के जो courses है digital marketing के regarding C++, Java, Python और भी बहुत सारे premium content जो है आपको बहुत सारे important institute के courses free of cost मिल जाएंगे यहाँ पर तो friends जुरू share कीजिए अपने friends के साथ ऐसे important updates को तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं the Amazon Web Services Machine Learning Foundation course इसमें आपको कैसे register करना है कौन student register कर सकते हैं सबसे पहले तो एक दो conditions हैं इसकी we are inviting to 18 years above of age and older who are interested in expanding their machine learning skills and expertise to enroll in Amazon Web Services Machine Learning Scholarship Program तो दोस्तों आपकी age 18 years above होनी चाहिए उसके बाद मेई 26 को यह program शुरू हो गया था यह आपको शुरू होगा इसका registration शुरू हो गया था आपको जो आप program शुरू होने जा रहा है यह जून 28 को उससे पहले आप कभी भी register कर सकते हैं participants के पास जो 3.5 मेने का time होगा जिसमें आपको Amazon Web Services Machine Learning Foundation कोर्स कम्प्रीट करना है तो इस कोर्स में आपको बताया जाएगा Machine Learning के concepts बताया जाएगी और computer vision तक बताया जाएगा आपको कैसे एक python package जो है वो अपना build कर लेना है और अपना software engineering के basic concepts और best practices बताया जाएगी तो इस तरीके से ये course शुरू होगा आपका तो 425 student ही select करेंगे ये लोग ये लोग ज्यादा student नहीं select करेंगे लेकिन ये second round में होगा first round में सब लोग eligible हैं तो आपको कैसे enroll करना है यहाँ पर simply आपको यहाँ पर get started पर click करना है और get started पर click करेंगे तो आप redirect हो जाएंगे आप Google से sign up भी कर सकते हैं Facebook से sign up भी कर सकते हैं आप direct registration भी कर सकते हैं अगर आप 18 years के अबव हैं तो आप कोई भी email ID से आप register कर सकते हैं अपनी learning को enhance कर सकते हैं तो friends चलिए next phase की बात करते हैं Amazon Web Services Machine Learning के courses जो है उसमें क्या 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 करना पड़ेगा आपको register for Amazon Web Services Machine Learning Foundation course 100% application will be enrolled for the phase 1 मतलब सभी लोग enroll होंगे phase 1 के लिए कोई भी पीछे नहीं रहेगा सब को enroll करना चाहिए Machine Learning के fundamentals आप सीखेंगे उसके बाद object oriented programming best practices सीखेंगे Learn computer vision with Amazon Web Services Deep Lens Reinforcing, Reinforcement Learning with Amazon Web Services Deep Racer and Generative AI तो दोस्तों इस तरीके से आपको 3-5 घंटे जो है हफते के निकालने जो की possible है सब के लिए कोई impossible वाली बात नहीं है तो सिर्फ 425 seats मैंने बता दिया है कि आपको सिर्फ 425 seats वाले ही जो student जो best students होंगे वो ही enroll करेंगे इसमें तो आपको यह timing क्या होने वाली है उसमें बात कर लेते हैं ताइमिंग जो है Wednesday May 26 को यह कोर्स का प्रोग्रम उपन हो जाएगा Amazon Web Services Machine Learning Engineer Scholarship Program की application close हो जाएगी 23rd of June से 23rd of June को यह प्रोग्रम को application close हो जाएगी उसके बाद June 28 से यह कोर्स का first phase जो है उपन हो जाएगा उसके बाद October 11 को Amazon ML Foundation course phase 1 ends तो October तक आपको free learning करनी है यहां पर आपको project जो टास्क दिये जाएगे उसको deposit करना है उसको देखना है आपको practice करनी है Thursday October 21 को जो है Amazon Web Services Machine Learning Scholarship Program winners announce होंगे उसके बाद आपको winners के announce होने के बाद machine learning का जो phase 2 है वो important phase है यहां पर आपको जो scholarship programs दिया जाएगा तो phase 2 ओपन होगा तो उसके बाद जो nano degree program है Amazon Web Services Machine Learning nano degree program है phase 2 को end हो जाएगा 30 January 25, 2022 को होगा सब कुछ virtually होने वाला students can register at any point during the registration window access to the Amazon Web Services Machine Learning Foundation course will be available from June 28th to October 11, 2021 तो guys यह आप कर सकते हैं इसमें को आपको simply आपको बता दिया गया है कि जैसे get started पर क्लिक करके आप registration कर सकते हैं आपनी और free of cost अपनी machine learning का program को सीख सकते हैं लेकिन अगर आप second phase में चले जाते हैं तो इसमें बहुत ही बढ़िया बात होगी आप जरूर comment box में comment करके बताईएगा तो ऐसे दोस्तों आपको बहुत सारे important updates में daily basis पे यहाँ पे देता हूं